हमेशा से हम मनुश्यों का ऐसा प्रयास रहा है कि हम अपने बाहूबल, मसल पावर को बढ़ाएं ताकि हम ज्यादा और भारी काम करने के सक्षम हो अपना बाहूबल बढ़ाने के लिए हम मनुश्यों ने सबसे पहले पत्थर और धातू के सरल ओजार बनाएं फिर हमने जानवरों को पालतू बना उनकी शक्ति का इस्तिमाल करना सीखा जैसे समान ढोने के लिए बैल गाड़ी या घोड़ा गाड़ी का प्रयोग फिर भाप की शक्ति का इस्तिमाल कर हमने बहुत भारी काम करना शुरू किया जैसे भाप चले त्रेल भाप की शक्ति को अपने वश में करना कारण बना पहली ओद्योगिक क्रांती का जब जब किसी नई खोज या अविशकार ने हम मनुश्यों के बाहुपल में काफी अधिक पृद्धी की तब तब वैश्विक अर्थवेवस्ता का धांचा बदला बदलती परिस्थितियों में जो किसान या तो नई कोशल सीख पाए या जो अपने खेतों को मशीनी करित कर पाए वे ही आर्थिक रूप से सफल हुए बिजली की खोज ने अधियोगी की करण की दूसरी लहर शुरू की और इससे आए आटोमेशन और बड़े पैमाने पर उत्पादन, मास प्रडक्शन, कारण बने सेवा शेत्र, सर्विसेस सेक्टर के उदेगा अब तक वो नौकरियां जिन में मानसिक या संग्यानात्मक कोशल, काग्निटिव स्किल्स की जरूरत थी वो सुरक्शत मानी जाती क्योंकि मशीने ऐसे काम करने में असमर्थ थी सूचना प्रद्योगिकी, Information Technology और कम्प्यूटर, कारक बने तीसरी ओद्योगिक क्रांती के और इस क्रांती ने ग्यान की मातरा में अत्यधिक फृद्धिला दी ग्यान केंडरित अर्थवेवस्था, Knowledge Based Economy में सफलता के लिए किसी एक ग्यान शेतर में विशेशक्यता हासिल करना अनिवारे हो गया ये विशेशक्यता आमतोर पर विशविद्याले की डिगरी या कौशल आधारिट डिप्लोमा का रूप लेती फिर बीसमी सदी के अंत में एक बड़ा बदलाव आया कंप्यूटर और अधिक शक्तिशाली और सस्ते हो गए पुराने मेंन फ्रेम कंप्यूटर की तुलना में अब एक आम मोबाइल फोन में अधिक कंप्यूटिंग शक्ति विद्यमान थी मशीने जो अभी तक मनुष्य के बाहु बल को बढ़ा रही थी उन्होंने अब मानव के मस्तिश्क बल को बढ़ाना और प्रतिस्थापित करना शुरू कर दिया 21 सदी के दूसरे दशक में आज भौतिक, फिजिकल, जैविक, बायोलोजिकल और डिजिटल टेकनोलोजीज का सम्मिलन, कन्वरजन्स शुरू हो गया है इस सम्मिलन को चौथी अध्योगिक क्रांती कहा जा रहा है और आलुवांशिक रूप से संचोधित खादिपदार्थ, जैनेटिकली मॉडिफाइड फूड, दुनिया को एक नया रूप दे रहे है कृत्रिम रूप से बुद्धिमान मशीने तेजी से उच्चतर संग्यानात्मक कारे करने में सक्षम हो रही है और पुर्नावरित्ती आधारित आत्म निर्देशन, रिकर्जिव सेल्फ लर्निंग जिसको मशीन लर्निंग कहते हैं कि माद्यम से लगातार अपने प्रदर्शन में सुधार कर रही है अगर आज किसी काम को कलन विधी, अल्गारिदम पर आधारित किया जा सकता है तो निश्चत ही उस काम को कृत्रिम बुद्धमता वाली मशीने मनुश्य से बहतर करने के योग्य हैं प्रशन उठता है कि चौती अध्योगे करांती का रोजगार पर क्या असर पड़ेगा भविश्य में किस तरीके की नौकरियां होंगी या कोई नौकरी बचेगी की भी नहीं किस किसम के कौशल आपकी नियोजनियता में चार चांद लगाएंगे इन सभी मुद्दों पर एक सरसरी नजर डालते हैं वेंडिंग मशीन, ATM, हवाई अड़े पर स्वयम चेक इन कियास्क, दुकानों में स्वयम सेवा भुकतान योग ये रेडियोलॉजिस्स से ज़्यादा बहतर एक सरे छवियों का विशलेशन करती कृत्रिम बुद्धिमान मशीने कंप्यूटर द्वारा प्रतिसापित किये जा रहे साहयक वकील गोदामों में स्वचालित रोबोट और सड़क पर चालक रहित गाडियां यह सब जब चौथी अध्योगिक क्रांती अभी अपनी शैश्विक अवस्था में है क्या प्राध्योगिकी सभी नौक्रियों को खतम कर देगी? ड्रोन अपरेटर इस्पोर्स कॉमेंटेटर सोशल मीडिया रिपोर्टर कॉन्टेंट क्यूरेटर 3D फैबरिकेटर वर्चूल रियालिटी डिजाइनर बिग डेटा विशलेशक सिटिजन साइन्टिस्ट सस्टेनेबल उर्जा प्रवर्तक ब्लॉक्चेन ओरिटर इंटरनेट अव तिंग्स विशेशक्य रोबोट मरमत कारिगर बिटकॉइन व्यपारी अंतरिक्ष ब्रह्मन गाइड क्या प्रोध्योगी की कई नई और रचनात्मक नौकरियां उत्पन करेगी कल्पना कीजिए आप पानी गरम कर रहे हैं और एक छोटी बच्ची पानी में रखे थर्मोमीटर को देख रही है जैसे जैसे पानी गरम होता है थर्मोमीटर का पारा बढ़ता जाता है 30 डिगरी सेल्शियस 40 डिगरी 50 डिगरी 80 डिगरी सेल्शियस आप उस छोटी बच्ची से पूछते हैं कि आगे क्या होगा पहली बार पानी गरम होता देख प्रेक्षक के रूप में लाजम है वो कहेगी कि पानी और ज्यादा गरम हो जाएगा वो अनुमान नहीं लगा सकती कि 100 डिगरी सेल्शियस पर पानी भाब बन जाएगा जिसको चरन परिवर्टन फेस चेंज कहते हैं जब पदार्थ की अवस्था बदल जाती है और द्रव, लिक्विड, गैस में परिवर्टित हो जाता है आने वाले भविश्य के संदर्ब में हम उस छोटी बच्ची की तरह हैं जो कल्पना भी नहीं कर सकते की आगे होने के अवाला है भविश्य असपष्ट, अस्थिर, अनिश्चित और जटिल है जिसको अंग्रेजी में वू का फ्यूचर कहते हैं वोलटाइल, अंसर्टन, कॉंप्लेक्स, औन अम्बिग्वस क्या रोबोट और कृत्रिम बुद्धिमान मशीनों का उदय और इनका परिणाम भारत में उसी समान होगा जैसे तकनीकी रूप से उननत देशों में हो रहा है भारत की 90 प्रतिशत से अधिक आबादी या तो स्वयम नियोजित या असंगठित शेत्र में काम करती है 2010 में 31 आंकडों के अनुसार भारत में 46 करोड कारेरत लोगों में से 50 प्रतिशत क्रिशी शेत्र में काम करते हैं 11 प्रतिशत विनिर्मान शेत्र में और 25 प्रतिशत सेवा शेत्र में चौथी ओद्योगिक क्रांती का क्रिशी में काररत लोगों पर क्या प्रभाव पड़ेगा? क्या ओनलाइन शॉपिंग और शॉपिंग मॉल में लगी स्वयम सेवा भुकतान मशीने रीटेल शेत्र में बड़े पेमाने में बेरोजगारी का कारण बनेंगी? अगर ऐसा होता है तो भारत के लिए कई नई परेशानिया खड़ी हो सकती हैं क्योंकि भारत की दो तिहाई जनसंग्या 35 से कम उमर की है और हर महीने साड़े तीन करोड युवा अपनी अठारवी सालगिरा मनाते हैं ये सभी एक अच्छी नौकरी पाने के उच्छुक हैं अच्छी खबर यह है कि उभरती प्राद्वगी के कारण नौकरियां खतम नहीं हो रही इनका स्वरू बदल रहा है अगले प्राकरण में हम देखेंगे कि किस किसम की नई नौकरियां उभर रही हैं और इन्हें पाने के लिए किस किसम के नई कौशल सीखना अनिवारे होता जा रहा है